नमस्ते दोस्तों, आज का ये वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ जो कि आपको पढ़ाई में सहायता करेगा एवं पढ़ाई में जो छात्र एवं अभिभावकों के लिए एक महत्वपूर्ण योगदान देने वाला है, जिसमें हम अपनी पढ़ाई बढ़ाने के आज पढ़ाई पढ़ाई बढ़ाने के लिए टिप्स लेंगे जो आपके लिए मददगार साबित हो जाएंगे। दोस्तों देखो, अब पहले हम जानेंगे कि शिक्षा का क्या अर्थ होता है। तो मरिया मॉन्टेसरी जो प्रसिद्ध विश्व की शिक्षा विद्या है, उन्होंने कहा कि education is a natural process. शिक्षा ये नैसर्गिक दृष्टिकोण से हम लेते हैं। जैसा कि हमने जाना कि एक गाय का बछड़ा है, तो गाय का बछड़ा अगर उस वहाँ पर 10-15 भी गाय अगर होंगी तो अपने माँ के पास ही जाएगा। ये उसे बताने का काम नहीं कि मैं किसके पास जा रहा हूँ, क्योंकि शिक्षा आदमी को नैसर्गिक रूप से प्राप्त होती है। उसके बाद में स्वामी स्वामी विवेकानंद जी द्वारा शिक्षा का अर्थ ये बताया गया है कि उस पूर्तता को व्यक्त करना जो मनुष्य में पहले से है, यानी जो अपने अंतर्गत होता है उसे अपने को यानी हमें व्यक्त करना पड़ता है, जिसे भारत के महान, जिसे हम वैज्ञानिक कहेंगे, आध्यात्मिक गुरु कहेंगे, युवकों के प्रेरणा स्थान। तो इस इस दृष्टिकोण से हम देखेंगे कि शिक्षा यानी पढ़ाई हम कैसे कर सकते हैं। पहली बात हमने तो शिक्षा का अर्थ जाना, अब हम जानेंगे कि हम पढ़ाई कैसे करेंगे। इनके हम उदाहरण देख सकते हैं। महान मराठा छत्रपति शिवाजी महाराज, इन्होंने जो अपने कार्यकाल में, जो जीवन काल में जो भी योग्यताएं हासिल की या जो उनके हौसले से जो उन्होंने स्वराज्य स्थापित किया, तो उनका जो छावा था, जिसे हम छावा कहते हैं, संभाजी महाराज। संभाजी महाराज को 10 से 12 भाषा अवगत थी, जिसमें भारतीय भाषा एवं अंग्रेजी भाषा, विदेशी भी भाषा। तो संभाजी महाराज ने बुधभूषण ये ग्रंथ चौदह अपने उम्र के चौदहवें साल में लिखा, जिसे बुद्ध बुद्ध बुधभूषण का अर्थ होता है विद्वान। उन्होंने इस अपने ग्रंथ में विद्वान का अर्थ बताने का प्रयास किया। अब अपने को यानी छात्रों के लिए, खासकर छात्र अपने पढ़ाई में कैसे कंसंट्रेट करे और पढ़ाई में कैसे अपना योगदान दे, तो पहली बात यह है कि जैसे ही अपन पढ़ने की सोचते हैं या पढ़ना हमें क्यों चाहिए, ये बात हम जब जानते हैं तो ये देखिए इसमें मनोविज्ञान जुड़ा होता है। हम पढ़ते हैं अपने उद्देश्य के लिए, अपने जीवन को सार्थ बनाने के लिए, अपने माँ बाप का गौरव ऊंचा करने के लिए ये आदमी पढ़ता है। लेकिन पढ़ाई में अपना ध्यान आकर्षित करने के लिए हम कैसे पढ़े ताकि हमें सक्सेस मिल सके और अपने माँ बाप का नाम हम पूरे भारतवर्ष में रोशन कर सकते हैं। इनके अनेक उदाहरण हम यहाँ पे लेंगे। जैसा कि बहुत से यानी पढ़ाई करते समय जो निगेटिविटी आती है, हमारे पास पैसा नहीं है, हमारे पास फैसिलिटी नहीं है, तो ऐसे बहुत से उदाहरण हैं जो गवर्नमेंट स्कूल में भी पढ़ के आज आईएएस है। इसमें जिसमें हम उदाहरण ले सकते हैं श्री तुकाराम मुंडे जी, मुंडे सर का, जो उन्होंने अपने प्रशासनीय कार्यकाल में अच्छे काम करके बताए और पूरे महाराष्ट्र में जहाँ जहाँ भी उनका तबादला हुआ तो लोगों ने उनको रोका कि इनका तबादला मत करो, क्योंकि एक प्रशासनिक व्यक्ति जो कि जिला परिषद के स्कूल में पढ़े और अपने माँ बाप का नाम उन्होंने रोशन करा। पढ़ाई करते समय हमें माइंड सेट करना चाहिए कि आज हमें अच्छी पढ़ाई करनी चाहिए और ये करते समय जो भी निगेटिविटी हमारे मन में आती है उसे अपन यानी दूर करने का प्रयास अपने करना चाहिए। इसमें जैसा कि जो भी आप एफर्ट देते हो, जो भी आप काम करते हो, अच्छा करना चाहिए। जैसे कि किसी ने दस अपने ये दस किसान होते हैं, उस दस किसान ने पूरा एक ही कपास का उत्पाद वो ले रहे हैं, लेकिन दस में से हम जो जिसने ज़्यादा एफर्ट्स दिया उस एक ही आदमी को यानी एक एक एकड़ में उसको दस क्विंटल कपास आता है। लेकिन हम देखते हैं कि उन पाँच छः लोगों में शायद एक एकड़ में पाँच क्विंटल का ही उनको एवरेज आता है। तो उन्होंने जिन्होंने दस लाए तो उनके बारे में सोचो, उन्होंने दस एक एकड़ में दस क्विंटल कपास कैसे उगाई होंगी, तो उन्होंने ज़्यादा मेहनत की। तो इसी तरीके से जो निगेटिविटी अपने मन में रहती है उसको आप दूर कीजिए। हालांकि जिन्होंने जिन जिनको कम कपास का उत्पाद हुआ उन्होंने प्रयास किया नहीं, ऐसा नहीं है, उन्होंने भी प्रयास किया, लेकिन जो टेक्नोलॉजी, जो टेक्निक, जो मेहनत करनी थी शायद उसमें वो कम रह गए। इसी तरीके से जो भी निगेटिविटी हमारे मन में आती है तो आप कूल बनो, कैप्टन कूल धोनी की तरह सोचो, क्योंकि प्रेशर तो हर वक्त आदमी पे रहता है, एग्ज़ाम के टाइम में भी प्रेशर रहता है, लेकिन उस प्रेशर को कैसे कम करना चाहिए और जिसके बारे में हम अपनी योग्यता हासिल कर सके। कैप्टन कूल धोनी की तरह सोचो, क्योंकि धोनी का वही कहना था कि प्रेशर तो आता ही है, लेकिन उसमें ठंडे दिमाग से, शांतता से सोचना चाहिए। मैं एक एग्जांपल बताता हूँ आपको कि जैसे कम मार्क्स है, ये है, वो है, तो मैं जब बीएड पे पढ़ा रहा था तो उसमें यानी एक बार ऐसे सांस्कृतिक कार्यक्रम के इसमें मुझे एक गीत बैठाना था, तो उसमें मैंने क्या किया, जो बच्चे बोलते नहीं है, जो सामने आते नहीं, उनका मैंने ग्रुप तैयार किया और उनको मैंने ये आत्मविश्वास दिलाया कि आप लोग भी अच्छे अच्छा यानी गाना बोल सकते हो। लेकिन वो पहले तो उन्होंने हंसी पर लिया, लेकिन जब मैंने उनको आ, मैंने बोला कि मैं आपके साथ आपका मैंने आपकी प्रैक्टिस करता हूँ, जैसे हमारे राष्ट्रसंत गाड़गे महाराज जी के ऊपर मैंने उनको एक गीत बैठा के दिया, जो गीत उस गीत की सराहना हुई, जो फिर हमने दस दिन कंटिन्यूस रिहर्सल उस पर की, तो उसके बाद में जो उसका रिजल्ट आया वो काफ़ी अच्छा आया। इसी तरीके से आपको कम मार्क्स है तो यानी आदमी का जो डेवलपमेंट है वो बढ़ती रहती है। दूसरी बात है उसमें मनोविज्ञान, जैसा कि आप कहीं ट्रैवल कर रहे हो, बस में आपके साथ छोटा सा शिशु है, बच्चा है दो चार साल का, वो आपको प्रश्न पूछते रहता है, अब ये कौन सा गांव आया, नया स्टेशन कौन सा आएगा, तो आपको प्रश्न करते रहता है, क्योंकि वो पढ़ते रहता है, क्योंकि वो ऑब्जर्वेशन करता है। तो इसी तरीके से उसको आप निगेटिव जवाब मत दो, आप उसको बताओ कि अभी ये आगरा आया, आगरा के बाद मथुरा आने वाला है, जो भी है, तो उससे उस आदमी का यानी उस शिशु का जो पढ़ने वाला है उसका जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ने लगता है और वो सही दिशा में अपना जॉब वो यानी एफर्ट्स दे के वो अच्छी पढ़ाई करने लगेगा। उसके बाद है रेगुलर रेगुलर अभ्यास आप करते रहिए। जहाँ भी आपको कुछ समस्याएं आती रही तो एक्सपर्ट की आप सलाह ले सकते हो। तो इसी तरीके से अगर आप पढ़ेंगे, पढ़ाई के समय कोई यानी टेंशन के बगैर आप पढ़ेंगे तो आपके जीवन में आपको जो आपका ऑब्जेक्ट है वो पूरा होते रहेगा और आपको यस जो है तो आपको वो मिलना यानी मिलना आपको आसान है। उसके बाद में आपको जो अपने फ्रेंड्स है वो फ्रेंड चुनते समय भी आपको विचार करते हुए अच्छे फ्रेंड चुनना चाहिए। जो भी आपके फ्रेंड यानी फ्रेंड फ्रेंडशिप में यानी वो पैसे वाला है करके उसके साथ में रहूँगा वैसा नहीं। आप यानी सही तरीके से फ्रेंड चूज़ करें, उसके साथ अच्छी हेल्दी डिस्कशन करें। हेल्दी डिस्कशन से आपके मन में जो सवाल आते हैं उसकी उसी तरीके से आप यानी आपसे चर्चा करें, जिससे आपकी बुद्धिमत्ता और प्रोग्रेस हो जाएंगी। उसके बाद में आपको प्रॉपर वे चुनना चाहिए, आपको क्या करना है, कैसे करना है, वो मन लगा के करना चाहिए। और जहाँ आपको समस्या आ रही है वह एक्सपर्ट की राय आप ले सकते हैं। अपने यानी अभिभावक जो है या अपने जो भी गुरुजन वर्ग है उनका आदर आप हरदम करें और उनसे अच्छा बनने के जो मार्ग है। उसके बाद में जो भी अपने भारत में महान ये हुए लेखक हुए या समाज वैज्ञानिक हुए, उनका आप चरित्र पढ़िए। जैसे आप अग्निपंख पढ़िए, उसके बाद में शिवाजी महाराज है, शिवाजी महाराज का जीवन चरित्र पढ़िए, डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर इनका जीवन चरित्र पढ़िए, महात्मा फुले है जिन्होंने समाज सुधारना की, उनको आप पढ़िए कि उन्होंने किन कठिन परिस्थितियों में अपने भारत को उभारने का काम किया। जो भारत यानी पुणे में पहली स्कूल अपने पूरे भारतवर्ष में शुरुआत करने वाली एवं भारत की पहली मुख्याध्यापिका जिन्होंने यानी सावित्रीबाई फुले, इनका आप चरित्र पूरा उनका पढ़िए, उनका आप अध्ययन कीजिए। उसके बाद में आपको कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस लगेगा कि परिस्थिति पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं लाती है। और दूसरी बात, जिन्हें कम मार्क्स आते हैं, शायद देखा है कि टेंथ में कम मार्क्स आए, पैंतालीस आए, पचास आए, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप आगे चल के भी विकसित हो सकते हो। तो इसलिए आपको प्रयास करना चाहिए। और जो उच्च शिक्षा है आपकी, उच्च शिक्षा में आपको एफर्ट लगाना है। उसके बाद में पीएचडी, जो उच्च शिक्षित का प्रमाण अपने भारतवर्ष में है वो अन्य देशों की तुलना में कम है। जहाँ अपने यहाँ लड़कियों ने भी पढ़ना चाहिए, आगे आना चाहिए और हर क्षेत्र आपके लिए खुले है। इसीलिए आप पढ़ो, दिल लगा के पढ़ो, पढ़ेगा इंडिया तभी बढ़ेगा इंडिया। आज के इस अपने मोटिवेशनल स्पीच में इतना ही। अगर आपको अब मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।